Elite Study platform पर आप सभी का पुनः स्वागत है। आज है तेरह सितंबर दो हज़ार बीस। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हर रोज़ की तरह हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय एम सी क्यू के बारे में। गूगल प्ले स्टोर पर जाइएगा और वहाँ पे टाइप कीजिए Elite Study और हमारा एजुकेशनल ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है इस ऐप पर निरंतर हमारी टीम आप लोगों के लिए उपलब्ध करवा रही है। राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स में पहला प्रश्न है, रायल सीमा क्षेत्र के किसानों के लिए विशेष रूप से अनंतपुर से नई दिल्ली के बीच में दक्षिण भारत की पहली किसान रेल का शुभारंभ नौ सितंबर दो हज़ार बीस को किसके द्वारा किया गया? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी या उपरोक्त में से कोई नहीं। The right answer is here Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री है वाई एस जगनमोहन रेड्डी, इन्हीं के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। देखिए किसानों से संबंधित है और दक्षिण भारत की ये पहली किसान रेल है। कहाँ से कहाँ चलेगी? अनंतपुर से नई दिल्ली के बीच में चलेगी। ये सारे फैक्ट आप लोग याद रखिएगा। दस सितंबर दो हज़ार बीस को ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स दो हज़ार बीस के मुताबिक भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? एक सौ दो, एक सौ पाँच, एक सौ सात, एक सौ ग्यारह। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, एक सौ पाँचवां स्थान भारत को यहाँ पे प्राप्त हुआ है। याद रखिएगा वर्ष दो हज़ार उन्नीस की रैंकिंग में भारत को सेवेंटी नाइन्थवां स्थान प्राप्त हुआ था। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक रिपोर्ट कनाडा के फ्रेजर इंस्टीट्यूट द्वारा नई दिल्ली स्थित think tank centre for civil society के साथ मिलकर तैयार की जाती है। कई बार विभिन्न तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं में रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की गई है और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की रिपोर्ट और जिसमें हमारा भी कोई इंस्टीट्यूशन जुड़ा हो तो ये प्रश्न हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। रेटिंग एजेंसी क्रिसिल के मुताबिक वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में देश की जी डी पी में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की जा सकती है? दो फीसदी, पाँच फीसदी, सात फीसदी या नौ फीसदी? देखिए यहाँ पे इसका उत्तर है नौ फीसदी। ये कहना है जो रेटिंग एजेंसी है क्रिसिल के मुताबिक। याद रखिएगा अभी हाल ही में आ, जो कोरोना वायरस चला था उसकी वजह से हमारी जो अर्थव्यवस्था काफ़ी सिकुड़ चुकी है, धीरे धीरे उसे सर्वाइव करने की कोशिश की जा रही है। सिटी ग्रुप की मुख्य कार्यकारी बनने वाली पहली महिला कौन होगी? गीतानंद, जेनिफर या श्रुति या Jane Fraser? The right answer is here option number D. आपने जेन फ्रेजर के बारे में याद रखना है। इनकी जो अपॉइंटमेंट होगी वो दो हज़ार इक्कीस में होगी। फरवरी दो हज़ार इक्कीस में माइकल कॉर्बेट की रिटायरमेंट होगी और इसके बाद जेन फ्रेजर की अपॉइंटमेंट होगी। किस में होगी? ये सिटी ग्रुप की क्या बनेगी? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनने जा रही है और इस पद को प्राप्त करने वाली ये पहली महिला है। जब पहली महिला को इस तरह का काम करती है तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है।
National School of Drama Delhi का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? अक्षय कुमार, परेश रावल, मिथुन चक्रवर्ती या Jackie Shroff? The right answer is here option number B, Paresh Rawal को नियुक्त किया गया है President of National School of Drama Delhi. This is very important question. किसी छोटी परीक्षा से क्लर्क की परीक्षाएं होती है, जे ओ I T की है, कंप्यूटर ऑपरेटर की है, इस परीक्षाओं में तो ऐसे प्रश्न बहुत लंबे समय से देखने को मिल रहे हैं। तेलंगाना के मुख्यमंत्री श्री के चंद्रशेखर राव द्वारा कलोजी नारायण राव साहित्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? रामकृष्ण, राजीव शुक्ला, आनंद शर्मा या Ramchandra Mouli? The right answer is option number D, Ramchandra Mouli को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री है श्री के के राव, इनके द्वारा इन्हें अभी सम्मानित किया गया है। के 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 चंद्रशेखर राव, राइट। इसका अवार्ड का नाम क्या है? कलोजी कलोजी नारायण राव साहित्य पुरस्कार से। This is very important क्योंकि ये थोड़ा सा यूनिक है प्रश्न, तो ऐसे प्रश्न ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखने को मिलते हैं। कौन सी कंपनी दो सौ अरब डॉलर का मार्केट मैप हासिल करने वाली देश की पहली कंपनी बन गई है? काफ़ी गौरवान्वित करने वाली बात होती है कि भारत की यदि कोई कंपनी ग्रो कर रही है, देखिए दो सौ बिलियन का इन्होंने जो मार्केट का कैप था उसे पार कर ली है। तो आपको पहचानना है, देखिए यहाँ पे एक ही कंपनी आपको भारत की कंपनी लग रही होगी इन ऑप्शंस में, तो आप इससे बड़े आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। Reliance Industries the right answer. हाल ही में दिल्ली में हृदय गति रुकने से किस सामाजिक कार्यकर्ता का निधन हो गया? बापू नाडकर्णी, जगमोहन रेड्डी, स्वामी अग्निवेश, इनमें से कोई नहीं। The right answer is here option number C, Swami Agnivesh का निधन हो गया। आगे डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश के बहुत ही महत्वपूर्ण एम सी क्यू। मैं आपको बता दूं जो हमारी हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब है, उस किताब में चौदह परसेंट डिस्काउंट हमारी वेबसाइट पे चल रहा है, आप उसका लाभ उठाइए। किताब की एक्चुअली में जो कॉस्ट है पाँच सौ पचहत्तर रुपये है, आप इस किताब को चौदह परसेंट डिस्काउंट के साथ four hundred ninety five rupees में प्राप्त कर सकते हो। पहला प्रश्न है, कोविड काल के मंत्रियों, विधायकों, अध्यक्ष, उपाध्यक्षों के वेतन में कितने फीसदी कटौती करने का विधेयक पारित हो गया है? बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत और पचास प्रतिशत। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है थर्टी परसेंट का पारित किया गया है माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी द्वारा। और देखिए जो सुखविंदर सिंह सुक्खू है उन्होंने कहा है कि कम से कम फिफ्टी परसेंट होना चाहिए था, ठीक है जी, लेकिन सरकार ने यहाँ पे थर्टी परसेंट ही काटा है। हिमाचल प्रदेश के किस फोर लेन के निर्माण के लिए केंद्र सरकार द्वारा धन मुहैया करवाने से मना कर दिया? मंडी सरकाघाट या शिमला मंडी फोर लेन या फिर शिमला मटौर फोर लेन या फिर Mandi Una four lane project. The right answer is here option number C, Shimla और मटौर के बीच में जो फोर लेन बनना था उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने मना कर दिया कि हम इसके लिए फंडिंग नहीं करेंगे।
हिमाचल प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी कौन नियुक्त हुए हैं? जगत प्रकाश नड्डा, राकेश पठानिया, वीरेंद्र कुमार या Rajiv Shukla? The right answer is here option number D, Rajiv Shukla को जिम्मेदारी दी गई है हिमाचल प्रदेश में जो प्रमुख विपक्षी पार्टी है कांग्रेस पार्टी है, ठीक है, जो उसका जो प्रभारी बनाया गया और राजीव शुक्ला को बनाया गया है। आ, और वर्तमान में याद रखिएगा जो कांग्रेस पार्टी का हिमाचल प्रदेश से अग्निहोत्री जी क्या है, इनके आ, स्टेट के प्रेसिडेंट है। और दूसरी तरफ बात करें तो सुरेश कश्यप जी है, बीजेपी की जो सत्ताधारी दल है हिमाचल प्रदेश में। कांग्रेस वर्किंग कमेटी के में हिमाचल प्रदेश से संबंध रखने वाले किस नेता को स्थान दिया गया? देखिए आपसे प्रश्न में पूछा जा रहा है कांग्रेस की जो वर्किंग कमेटी होती है उसमें एक हिमाचली नेता है जिन्हें वहां पर स्थान दिया गया, उसका नाम आपने पहचानना है। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, जयप्रकाश, विजय कुमार या श्री आनंद शर्मा। तो आप इसका प्रश्न बड़े आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं क्योंकि आनंद शर्मा का संबंध है हिमाचल प्रदेश के शिमला जिला से, काफ़ी दिग्गज नेता है। पिछली बार जब मनमोहन सरकार थी तो उसमें इंडस्ट्री औद्योगिक मंत्री रहे थे। तो अभी देखिए इन्हें कांग्रेस की जो कांग्रेस वर्किंग कमेटी है उसका सदस्य बनाया गया है। प्रदेश सरकार किसानों की फसलों को जंगली जानवरों से बचाने के लिए सौर बाड़ योजना के तहत किसानों को कितने प्रतिशत सब्सिडी दे रही है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, अस्सी से पचासी प्रतिशत तक सब्सिडी प्रदेश सरकार उपलब्ध करवा रही है। ठीक है, बारी आपकी बहुत ही अच्छी कमेंट्स के बारे में। सर शॉप पर भी मिलेगा फोर्टीन परसेंट डिस्काउंट, जिसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते शॉप के ऊपर आपको कितना डिस्काउंट देते हैं, लेकिन हमारी वेबसाइट से यदि आप ऑर्डर करेंगे तो आपको चौदह परसेंट डिस्काउंट जरूर मिलेगा। वेबसाइट है Elite Study co dot in. आ, मेरे दिन की शुरुआत सर आपकी वीडियो से ही होती है। Thank you for much for this valuable information. आप इसी तरह से शुरुआत करते रहिए, ट्रिपल एस सिंह ज़बरदस्त आपको सक्सेस मिलने वाली है, क्योंकि जिसका सुबह उठ के पहला काम ज्ञान प्राप्ति करना ही लक्ष्य हो तो उसकी सफलता जरूर उसके कदम एक दिन चूमेगी। Ranjana Ranjana Azad ji, thank you so much, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। सर प्लीज़ पुलिस कांस्टेबल का वीडियो भी डेली डाला करो। देखिए अभी हमने इसलिए बंद किया था क्योंकि जो हमारी पूरी टीम थी विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी में, जैसे एच एस की परीक्षा थी उसमें लीन थी। जैसे ही हमारी टीम थोड़ी सी फ्री होगी हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है जी। तो आप इसी तरह से अपने कमेंट्स हमें करते रहिए। यदि आपने अभी तक हमारी हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब परचेज नहीं की तो आप हमारी website Elite Study co dot in पर जाइएगा। इस किताब में बहुत ही महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री, करीब दस हज़ार प्लस का क्वेश्चन बैंक इस किताब में तैयार किया गया है। आप इस किताब को चौदह परसेंट डिस्काउंट के साथ में four hundred ninety five rupees में प्राप्त कर सकते हो। हमारी वेबसाइट में इसकी एक्चुअल प्राइस इसका seven hundred seventy five hundred seventy five rupees है। दूसरी तरफ हमारी हिमाचल प्रदेश के लिए हाफ ईयरली भी एक किताब है जिसमें हिमाचल प्रदेश गिरा समाचार पत्र का सारांश, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का स्टिक सारांश, कुल मिला के तीन हज़ार प्लस का क्वेश्चन बैंक है। ये जो क्वेश्चन बैंक तैयार किया गया एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर तीस जून दो हज़ार बीस तक के जितने भी आंकड़े थे उन्हें संग्रहित किया गया, तो ये भी आपके लिए विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी सहायक साबित हो सकती है। ये दोनों किताबें हमारे विभिन्न तरह के डीलरों के पास उपलब्ध है। क्लर्क परीक्षा और महात्मा गांधी की किताब को आप हमारी वेबसाइट से भी प्राप्त कर सकते हो।
बुक सेंटर शॉप है आपकी शिमला में, इस शॉप में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है हमारी किताबों के ऊपर, तो आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। याद रखिएगा मार्केट में अभी फ़िलहाल हमारी दो ही किताबें हैं जिसमें आपको हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन और दूसरी आपको हाफ ईयरली पत्रिका मिलेगी। बाकी धीरे धीरे हम सारी किताबें मार्केट में पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। उसके बाद राज बुक डिपो है सोलन में, यहाँ पर भी हमारी किताबें उपलब्ध हो चुकी है और नए डीलर हमारे साथ में जुड़ चुके हैं, Vikas general store near Lakshmi Narayan मंदिर चंबा एच पी। इनका मोबाइल नंबर भी यहाँ पे उपलब्ध है। इनके पास भी काफ़ी लिमिटेड स्टॉक में ही किताबें, आप इनसे फ़ोन पर संपर्क कर लें कि हमारी किताबें इनके पास कितनी है, आप इनसे भी इन किताबों को परचेज़ कर सकते हो। मंडी में प्रकाश एंटरप्राइजेज। इसके अलावा देखिए विभिन्न तरह के डीलर्स के नाम आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इनके पास भी हमारी किताबें उपलब्ध है। आ, इसकी बात कर रहे थे हम चंबा में, देखिए लक्ष्मी माफ़ी चाहते हैं यहाँ पे शक्ति जनरल स्टोर है, इनके पास भी हमारी किताबें अवेलेबल है। टेक्निकल बुक डिपो है आपका बैजनाथ। इसके अलावा देखिए विभिन्न तरह के डीलर्स है, कांगड़ा में भी इनके पास किताबें उपलब्ध है। कुल्लू, बंजार, ढालपुर में भी हमारी किताबें उपलब्ध हो चुकी है। हमीरपुर में Mohan general store, Kiran book depot Bilaspur में, और देखिए गुरु कृपा शॉप है आपकी संगड़ाह में भी हमारी किताबें उपलब्ध है। उसके बाद यूनिक बुक शॉप है आपकी शिमला में, और देखिए Sethi books and stationery shop है आपकी ऊना में, यहाँ से भी आप इन किताबों को प्राप्त कर सकते हो। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.